हेलो थ्री फैमिली, तो कैसे हो आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग बढ़िया हो। अगर आप सभी लोग बढ़िया होना भी चाहिए तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, एक प्यारा सा कमेंट कर दो और जो जो कुछ कर सकते हो जल्दी से जाके कर दो यार। शेयर मार दो, सब्सक्राइब मार दो और जो नहीं भी देखते हैं उनके भी मुंह पे फेंक के मारो और कहो मत देखो यार, चैनल सब्सक्राइब कर लो जाकर, ठीक है। अपन लोग आएंगे फटाक से पिछले एपिसोड पे। पिछला एपिसोड काफ़ी शानदार था। पिछले एपिसोड पर अपन लोगों ने देखा था कि जो यान गैंग पिंग सॉरी गोंग जिंग को मार देता है। गोंग जिंग को मारने के बाद गैंग पिंग को इग्नोर करके सीधा ही जुआन चला गया था है टावर के अंदर। टावर के अंदर जुआन एक एक करके काफ़ी सारे बीस्टों से लड़ता है, क्योंकि मजबूरी का नाम महात्मा गांधी भाई। आ जाते हैं बीस्ट तो लड़ना पड़ता है, हर एक लेवल को क्रॉस करने के लिए एक टेस्ट। दूसरी तरफ गैंग पिंग कहता है कोई बात नहीं, उन्हें जाने दो, हम यहीं उनका इंतजार करेंगे, मुझे उम्मीद है कि वो चाबी लेकर यहाँ पे वापस जरूर आएंगे। मतलब बंदा मुझे कुछ अच्छा लग नहीं रहा है। ये भी जुआन के हाथों है भी जुआन रूलर अंदर डलवाएगा, मतलब अब अब खाएगा पेट के अंदर, जिसके बाद ये फिर कहेगा दिल चीर के हंसते हो मेरा, बद्दुआएं मेरी याद करोगे। देन, uh, फिर इसके बाद हमने देखा था कि ऊपर जाते हुए जुआन जब थर्टी फ्लोर पर पहुंचता है तो वहाँ पे उसे वो मिलती है, क्या नाम था उसका, सुई जुयर, जो कि एक पानी के बोतल के अंदर, पानी के स्क्वायर के अंदर घुसी हुई होती है और एल्यूजन में फंसी हुई होती है। साथ ही वो सोल अबे सोल ट्रांसफॉर्मेशन का यूज़ करते हुए जुआन से कहती है कि यार बचा ले यार, एक बार बचा ले। जुआन तो नहीं बचाना चाहता, लेकिन जो जान कहता है ओके मास्टर यार, इसके पापा का इनहेरिटेंस अपने पास है तो एक बार मदद कर देते हैं। अब क्योंकि जो जान ने कह दिया था तो जुआन भी कहता है ठीक है यार चलो कर देते हैं, और जुआन उसकी मदद करता है, जिया जंगहुई उसे बाहर निकालता है। वो अपने आधे कपड़ों की हालत में ही बाहर आ जाती है। फिर जिया जंगहुई उससे कहता है ऐसा हो सकता है, वो लड़की भाई एग्री हो जाती है। देन अपन लोगों ने देखा था कि फिर बाहर आने के बाद ये सेड्यूस करने की कोशिश करती है जुआन को, लेकिन अपना ठरकी तो था ही पहले से ही हरामी, वो पीछे हट जाता है, कहता है बस छह है बस ज़्यादा का नहीं झेल पाऊंगा। देन वो उस लड़की से कहता है कि देखो अब तुम्हें ऐसा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, तुम आराम से इज्जतदार लोगों के साथ हो तो इज्जतदार तरीके से रहो। देन हम देखते हैं कि ये लोग फिर थर्टी वन फ्लोर के ऊपर जाते हैं। थर्टी वन फ्लोर के ऊपर उन्हें एक बीस्ट मिलता है जिसे लॉन्गी अपनी ड्रैगन ब्लड लाइन के साथ सप्रेस कर देता है। वो बताता है कि तुम्हें थर्टी टू फ्लोर पे जाओगे तो तुम्हारी पावर बढ़ जाएगी और थर्टी थ्री फ्लोर पर जाओगे तो तुम एक फाइटिंग गॉड लेवल के बंदे से तुम्हें लड़ना होगा। तभी जान कहता है सट पागल वागल है क्या, फाइटिंग गॉड लेवल के बंदे से कौन लड़ता है, मैं ना जा रहा। तभी सुयर कहती है क्योंकि ब्लैक गॉड माउंटेन और व्हाइट गॉड माउंटेन दोनों यहाँ पे हैं, उस बंदे को हमारे सामने झुकना होगा, क्योंकि तियानजिन सिटी के जो पैट्रियार्ट या कि सिटी लीडर थे वो थे मेरे फादर ब्लैक लॉर्ड माउंटेन। तो वही एपिसोड मैंने एंड किया था, तो ये एपिसोड स्टार्ट होता है जस्ट वहीं से। तो इस एपिसोड की स्टार्टिंग में सुई जुएर के हाथों में आ जाता है व्हाइट गॉड माउंटेन और जो झान का होता है ब्लैक गॉड माउंटेन। तो इसमें कौन सी नई बात है यार, सुई जुएर सुंदर है, गोरी है तो ऑब्वियसली व्हाइट होगा। जियो झान अपना ब्लैक ही चैन है, जायंट एप बंदर की तरह, तो काला होना नॉर्मल है उसके पास। माउंटेन इनकी साइज बिल्कुल एक जैसी थी, साइज एक जैसी, आर्टिफिक आर्टिफैक्ट जो होता है उसके अंदर की जो फिगर्स थी वो भी सेम होती हैं, बस कलर चेंज होता है। तब यान कहता है तुम कितने परसेंट कंफर्म हो कि हम वास्तव में उसे हरा पाएंगे। जो देखकर सुई जुएर तुरंत ही कहती है अगर कुछ भी अनएक्सपेक्टेड नहीं होता तो मैं सेवेंटी परसेंट श्योर हूँ।
साथ ही सुई यहाँ पे थोड़ा सा सीरियस भी होती है। दोस्तों वो क्रूअल बीस्ट सुई के हाथ में जब व्हाइट माउंटेन को देखता है तो अचानक उसकी आंखें कांपने लगती है, जैसे कि वो इससे बहुत डरता हो। तभी लॉन्गी तुरंत ही उस बीस्ट की बात को ट्रांसलेट करते हुए कहता है, ये बीस्ट कह रहा है कि क्या ये माउंटेन की ओनर आप हैं? साथ ही ब्लैक गॉड माउंटेन और व्हाइट गॉड माउंटेन को देखते हुए ऐसा लग रहा था कि जैसे ये बीस्ट व्हाइट गॉड माउंटेन से बहुत ज़्यादा डरता हो। हालांकि जो जान ने उसे ब्लैक गॉड माउंटेन से पेलने की कोशिश की थी, लेकिन बंदा उस पर कुछ ज़्यादा बिगाड़ नहीं पाया था, इसलिए बंदा शांत था। जहां ब्लैक गॉड माउंटेन किसी भी फिजिकल चीज़ को सप्रेस कर सकती थी, तो दूसरी तरफ व्हाइट गॉड माउंटेन किसी भी स्पिरिचुअल चीज को सप्रेस कर सकती थी। हालांकि तभी सुई जुहर अचानक ही अपने व्हाइट गॉड माउंटेन को उठाते हुए ऊपर हवा में उसे उछाल देती है, जो कि अचानक ही अपनी साइज को बड़ा करता है, जो देखकर जियो झान भी सेम वही करता है और ब्लैक गॉड माउंटेन को भी हवा के ऊपर अपेयर करता है। और ये ब्लैक और व्हाइट एक दूसरे के साथ टच में आते ही एक दूसरे से जुड़ने लगते हैं और इनके बीच एक अलग ही इनविजिबल पावर होती है जो एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रही थी अपनी तरफ। जिसके बाद ये जो दो माउंटेन्स होते हैं इनके बीच एक काफ़ी डिस्ट्रक्टिव फोर्स जनरेट होने लगती है। तभी सुइजुअर तुरंत ही अपने black god mountain sorry white god mountain को वापस ले लेती है और तुरंत ही कहती है, हालांकि मैं इस माउंटेन को कंट्रोल कर सकती हूँ, लेकिन इसने मुझे अभी तक चूज नहीं किया, मैं उसकी पूरी पावर को कंट्रोल नहीं कर सकती, इसीलिए दोनों ही माउंटेन्स के होली फ्यूजन की डिस्ट्रक्टिव पावर को पूरी तरीके से यूज नहीं किया जा सकता। और ऐसा कहते हुए सुइजुअर का चेहरा पीला पड़ गया होता है, जैसे कि वो फोर्सफुली व्हाइट गॉड माउंटेन का इस्तेमाल कर रही हो। दूसरी तरफ ये जो बीस्ट होता है अचानक इन दोनों की तरफ देखते हुए कहता है, हमें बताया गया था कि जब लॉर्ड माउंटेन मास्टर वापस आएगा तो वो तियानजी सिटी की सभी सोल्स को बचाने में कैपेबल होगा। उसकी आंखें बुरी तरीके से कांप रही होती हैं। दूसरी तरफ जॉन तुरंत ही कहता है, तो क्या आप hundred percent seventy percent sure है कि हम जीत जाएंगे? साथ ही जॉन यहाँ पे ये भी जानता था कि अगर ये सच है जो सुई जुयर ने कहा कि तियानजी सिटी का मास्टर ब्लैक गॉड माउंटेन है, तो एक नजरिए से तियानजी सिटी का प्रेजेंट टाइम का सिटी मास्टर जियो झान को होना चाहिए, क्योंकि जियो झान के हाथ में ही तो ब्लैक गॉड माउंटेन है जो ब्लैक माउंटेन लॉर्ड द्वारा उसे इनहेरिटेंस में दिया गया। हालांकि ये पॉसिबल है कि जियो झान के प्रेजेंट टाइम की पावर के साथ अभी भी ब्लैक गॉड माउंटेन के रियल प्रेशर को अपेयर नहीं कर पाता, लेकिन फिर भी जब तक जियो झान ब्लैक गॉड माउंटेन को अपेयर करता है तो भले ही वो फाइटिंग गॉड लेवल का बंदा क्यों ना हो, वो फाइटिंग वो फाइटिंग गॉड लेवल का बंदा जब ब्लैक गॉड माउंटेन को देखेगा तो ऑब्वियसली रिकॉग्नाइज कर लेगा कि ये ब्लैक गॉड माउंटेन लॉर्ड का सक्सेसर है, यानी नया सिटी लॉर्ड। इसलिए जॉन तुरंत ही कहता है तो चलो इस सिचुएशन में आगे चलते हैं, मुझे लगता है कि और भी टीमों को पहले ही चाबी मिल गई होगी, इसलिए हमें जल्द से जल्द सेंटर प्लेट की सेंटर प्लेट की तरफ भी जाना है। और जॉन बिल्कुल भी संकोच नहीं करता और थर्टी टू फ्लोर पर चला गया होता है। तभी लॉन्गी कहता फादर वो, वो, वो पूछ रहा है कि क्या आप उसे बचाने के लिए आएंगे? तभी जॉन कहता बिल्कुल उसे बताओ कि हम उसे बचाने के लिए आएंगे। और उसके बाद ये लोग थर्टी टू फ्लोर पर चले गए होते हैं। इस लेयर पे कोई भी खतरा नहीं था। सबसे पहली चीज़ जो उन्होंने देखी थी वो घना सुनहरा बादल, और इसमें एक सांस लेने के बाद आप फील कर सकते थे आपके अंदर की बढ़ी हुई एनर्जी और काफ़ी तरोताज़ा। जो देखकर जॉन कहता है ऐसा लगता है कि ये लेयर आपकी पावर को बढ़ाने के लिए सबसे अच्छी ब्लेसिंग है। जिसके बाद जॉन अपनी स्पिरिचुअल पावर से इस पूरी जगह को कवर कर लेता है और ये जानने के बाद कि इस जगह में कोई भी खतरा नहीं है। सभी लोग काफ़ी सेटिस्फाइड होते हैं क्योंकि पिछली काफ़ी फाइट के बाद ये लोग थके हुए थे और अपने कोई और को जल्द से जल्द रिकवर करना चाहते थे।
इसीलिए इस जगह को एक अच्छी जगह माना जा सकता था इन सभी के लिए। गोल्डन क्लाउड और मिस्ट में डूबे हुए इस पवेलियन के अंदर एक दर्जन से प्लस लोग क्रॉस लेग करके बैठे हुए होते हैं। साथ ही यहाँ बैठे हुए न जाने कितना टाइम बीत चुका होता है। पवेलियन के अंदर जोरदार रोर हो रहे होते हैं, जिसके बाद रैन चांग सबसे पहले खड़ा होता है और वो देखता है कि इस टाइम पे गोल्डन क्लाउड के बीच में लाइटिंग चमक रही होती हैं। हालांकि भले ही ये तियानजी पवेलियन था, ये इमॉर्टल टेबुलेशन को नहीं रोक सकता था, इसलिए इमॉर्टल टेबुलेशन का सामना करते हुए रैन चांग काफी स्ट्रांगली उसके साथ खड़ा होता है और उसे पेल रहा होता है। और उसका जो बिहेवियर और बॉडी लैंग्वेज थी बिल्कुल जो यान के जैसी थी, क्या है लाइटिंग मेरी फिजिकल स्ट्रेंथ ही बढ़ाएगी, आजा। हम्म, मतलब रैनचांग को यार घंटा फर्क नहीं पड़ता था कि कितनी भी स्ट्रॉन्ग लाइटिंग है, उसे लगता था उसकी बॉडी सब झेल जाएगी और होता भी वही है। वो अपनी बॉडी को स्ट्रॉन्ग करने के लिए इमॉर्टल, अब सॉरी इमॉर्टल टेबुलेशन का यूज कर रहा होता और लाइटिंग का, लेकिन उसका एंडिंग जो होता है बिल्कुल जो यान के जैसा ही था। वो इस इमॉर्टल टेबुलेशन से सक्सेसफुली बच जाता है, लेकिन हैवीली इंजर्ड हो गया होता है। लेकिन फिजिकल स्ट्रेंथ को स्ट्रॉन्ग करने का ये सबसे अच्छा तरीका था कि आप जितनी ज़्यादा अपनी बॉडी को चोट दे सकते हैं, दर्द दे सकते हैं, उतना बेहतर, क्योंकि एक बार आपके बॉडी को चोट सहने की आदत हो गई तो फिर कहते हैं ना सहते सहते दर्द दबा हो जाता है। जिसके बाद रैनचांग ने सक्सेसफुली सिक्स स्टार को ब्रेक थ्रू कर लिया होता है। रैनचांग के बाद पवेलियन में ट्रेबुलेशंस बिल्कुल भी नहीं रुकती और लॉन्गी एक के बाद एक ब्रेक थ्रू करता है। साथ ही उसका टैलेंट और कल्टीवेशन की स्पीड पहले से ही सभी को हैरान करने की बात हैरान करने के लिए काफी थी। बंदा थ्री स्टार को ब्रेक थ्रू कर चुका होता है। और जहां तक इमॉर्टल टेबुलेशन की बात थी, तुम लोग को पता ही है वो क्या करता है। जूजियान को अपेयर करके भाई उसको जिंदा ही निकल गया था टेबुलेशन को, कहता पेट के अंदर जाकर गुलगुल करना, या बीच में टाइम वेस्ट करने का नहीं। डिंग्यू ने भी यहाँ पे टू स्टार पीक लेवल को ब्रेक थ्रू कर लिया होता है। लॉन्ग सीटीआर ने भी टू स्टार इमॉर्टल के इंटरमीडिएट लेवल को ब्रेक थ्रू कर लिया होता है। जी इंग किंग मुया नान विंग फेंग फेंग वो वन स्टार के इंटरमीडिएट से लेट स्टेज पर ब्रेक थ्रू कर चुके होते हैं। उसके बाद जिंग बुचेन, जेनी और कियानिंग और हुआ होंगर होते हैं जो नाइन स्टार के पीक लेवल पर पहुंच गए थे। और ड्रैगन स्केल किंग की बिना मन की मदद के बाद बेचारे लोग वन स्टार डाउ मॉर्टल लेवल पर भी सक्सेसफुली ब्रेक थ्रू कर लेते हैं। दोस्तों तब क्यू क्यू को छोड़कर जो अभी भी बेहोश था, फियरलेस टीम के अंदर हर कोई डाउ जियान लेवल पर पहुंच गया होता है, जिसके कारण उनकी टीम बैटल पावर एक बार फिर से बढ़ गई होती है। जो यान के भी यही थॉट थे, लेकिन उसे नहीं लग रहा था कि ये पावर काफी तेज बढ़ी, क्योंकि जैसे जैसे वो स्ट्रांग हो रहे हैं उनके अपोनेंट की पावर भी तेजी से बढ़ रही है। जियांग अब पहले से ही सबसे अच्छी सिचुएशन में है, क्योंकि वो इनहेरिटेंस प्लेस में एंटर होने से पहले ही सिक्स स्टार डाउजियान लेवल पर था और इस जगह पर एंटर होने के बाद ऑब्वियसली उसे कुछ अच्छा इनहेरिटेंस मिला होगा, तो उसकी पावर भी हैवीली इंक्रीज होगी। दूसरे जोयान भी क्रॉस लेग करके बैठा हुआ होता है, उसकी पावर तेजी से बढ़ रही होती है और वो तो भूखे नंगे बेरोजगार इंसान की तरह गोल्डन क्लाउड की एनर्जी को स्वेलो कर रहा होता है, जिससे फिफ्थ स्टार धीरे धीरे क्रिएट हो रहा होता है। दूसरी तरफ सभी लोगों ने ब्रेक थ्रू करने के बाद अपने अपने को स्टेबल कर लिया था, क्योंकि वो कुछ टाइम के लिए स्टेबल थे और पावर को बैलेंस कर रहे थे। उन्हें पता था कि अब वो थोड़े टाइम के अंदर सक्सेसफुली ब्रेक थ्रू नहीं कर पाएंगे, क्योंकि अभी अभी ब्रेक थ्रू किया है, और अगर वो फोर्सफुली अब्जॉर्ब करके ब्रेक थ्रू करने की कोशिश करते हैं या पावर अब्जॉर्ब करने की, तो इससे आगे का कल्टीवेशन इफेक्टिव होगा। आखिरकार कल्टीवेशन एक लॉन्ग प्रोसेस है और उसे अगर आप जल्दी जल्दी करने की कोशिश करते हैं तो ऑब्वियसली इसके बैकलैशेस भी आपको झेलने होंगे। इसीलिए सभी लोग स्टेप बाय स्टेप ही आगे बढ़ना चाहते थे। दूसरी तरफ जो यान जो सीधा ही गोल्डन क्लाउड को स्वेलो कर रहा होता है, ऐसा लग रहा होता है वो फाइव स्टार डाउ मॉर्टल को एक ही बार में ब्रेक थ्रू करना चाहता है। रेनचांग भी जॉन के कल्टीवेशन मेथड को देखकर और इतनी पागलपन तरीके से अब्जॉर्ब को देखकर हैरान हो गया होता है। बंदे की आंखें लालच से जगमगा रही होती हैं कि काश ऐसे एनर्जी मैं अब्जॉर्ब कर पाता, बंदा कर कैसे लेता है। दूसरी तरफ धीरे धीरे जॉन की बॉडी के अंदर से विस्फोटक एनर्जी ब्लास्ट निकलने लगते हैं और जॉन अपनी आंखें खोलते हुए अफसोस जताता है कि वास्तव में वो सक्सेसफुल नहीं हो पाया और एक स्टेप दूर रह गया। तेरी माँ का पूजा करो। काय को अनसक्सेसफुल हुआ रे, उसको सक्सेसफुल करने का था ना। राइटर तेरे खोपड़े के झोपड़े के सारे बाल में गायब कर देगा अगर आगे चल के जॉन किसी पावरफुल बंदे के हाथों पड़ गया तो। वैसे तो चूतिया पकड़ के कहीं भी पावर में झोल कर देता है, यहाँ पे पावर ब्रेक थ्रू करानी थी। बहन का घोड़ा चिलगोजा, पावर नहीं बढ़ाई भाई इसने। जॉन अभी 5 स्टार डाउजियन लेवल के ब्रेक थ्रू में फेल हो गया था। ऑब्वियसली 5 स्टार को ब्रेक थ्रू करना इतना आसान भी नहीं था, क्योंकि 5 स्टार पर पहुंचने के बाद आप रेनकार्नेट हो सकते हैं। साथ ही अपनी पावर को एक लिमिट तक बढ़ाने के बाद आप अपनी पास्ट लाइफ की कुछ मेमोरीज को भी याद कर सकते हैं। हालांकि कंप्लीट नहीं होगी, लेकिन आप कम से कम जान सकते हैं कि आप कौन थे। हालांकि जॉन 4 स्टार के फाइटिंग इमॉर्टल लेवल पर पीक लेवल पर होता है, लेकिन वो अभी भी सेटिस्फाइड था और क्योंकि वो फेल हो गया था तो जॉन जोखिम बिल्कुल नहीं उठाना चाहता था अपनी पावर को फोर्सफुली सुधारने के लिए। जिसके बाद जॉन यहाँ क्रॉस लेग करके बैठ जाता है और यान मुकुलडोन को निकालकर गोंग जी की टीम को डिस्ट्रॉय करने के बाद उसे जो इंग्रेडिएंट मिले थे उससे वो कम से कम 20 लिंगुन जुआनटियान पिल्स को रिफाइन कर सकता था। इसलिए उसके रिफाइनमेंट मेथड को लैंगटियान से पूछने के बाद जोयान इसे रिफाइन करने का डिसीजन लेता है, क्योंकि वो चाहता था कि इस पिल को वो खुद रिफाइन करे, जो कि एक ट्विन पिल थी और ये जॉन के लिए पहली बार था। कुल मिलाकर जॉन ने लॉन्ग टाइम से पिल रिफाइनमेंट भी नहीं की थी, इसीलिए वो अपने हाथ को आजमा कर भी देखना चाहता था। हालांकि जो यान यहाँ पे काफी इजीली अपने फ्लेम्स को कंट्रोल कर पा रहा था और होली रेल्म की स्पिरिचुअल पावर के साथ जॉन इसे और भी अच्छी तरीके से कंट्रोल कर पा रहा होता है। लेकिन ये जो ट्विन पिल रिफाइनमेंट थी जॉन की उम्मीद से काफी ज्यादा कठिन थी। हालांकि पहली जो पिल होती है वो ऑब्वियसली क्रिएट हो गई थी, लेकिन इसका इफेक्ट ट्विन पिल तक नहीं पहुंचा था। इसमें पावर को सुधारने का जो इफेक्ट था वो बहुत वीक था। लेकिन फर्स्ट एफर्ट के बाद पिल रिफाइनमेंट की जो पॉसिबिलिटी थी ऑब्वियसली हाई लेवल पर हो गई होती है। जिसके बाद जॉन थोड़े से चेंजेस को करने के बाद एक और पिल को रिफाइन करता है। इसका भी इफेक्ट पहले के जैसा ही होता है जो लैंगटियान द्वारा रिफाइन की गई पिल थी। लेकिन जॉन अभी भी सेटिस्फाइड नहीं था, बल्कि वो तीसरी पिल को रिफाइन करने के लिए कंटिन्यू नहीं होता, बल्कि थोड़ा रुक कर कुछ सोचने लगता है। जिसके बाद जॉन कुछ और भी अदर इंग्रेडिएंट को निकालता है और उनके साथ इस पिल को रिफाइन करने की कोशिश करने लगता है। जॉन को लग रहा था कि अगर इन चीज़ों के साथ और इन अदर इंग्रेडिएंट के साथ इस पिल को रिफाइन किया जाए तो इसकी एफिशिएंसी, पावर और टाइम बढ़ जाएगा। लेकिन कई एफर्ट्स के बाद भी जॉन अनसक्सेसफुल हो जाता है और फूट फूट का हंसने लगता है कि चाहे कुछ भी हो, अगर उसे ऐसा करना है तो उसे एक कांस्टेंट टाइम और कांस्टेंट समझ रखनी होगी, क्योंकि टाइम भी बहुत कम था और टाइम खत्म हो रहा होता है, इसलिए जॉन ज़्यादा कोशिश नहीं करता। और 10 लिंगयुन जुआनटियान पिल्स को रिफाइन करने के बाद 3 अपने हाथ में रखता है और बाकी अपनी टीम में बांट देता है, क्योंकि सभी की पावर बढ़ाना जरूरी था। दूसरा जॉन जब पिल को रिफाइन कर रहा था तो जिया जंगुई भी उस पवेलियन में क्रॉस लेग करके बैठा हुआ होता है। उसे लग रहा था कि यहाँ पे एक फॉर्मेशन है और जिया जंगुई इस फॉर्मेशन को समझने की कोशिश कर रहा होता है। साथ ही फॉर्मेशन के अंदर कोई भी गोल्डन लाइट नहीं होती, ऐसा लग रहा होता है जैसे किसी इनविजिबल पावर द्वारा उसे अलग किया गया हो। साथ ही जॉन महसूस कर रहा था कि जिया जंगुई जो क्रॉस लेग करके बैठा होता है वो पावरफुल स्पिरिचुअल पावर प्रोड्यूस कर रहा होता है। साथ ही वो देख सकता था कि उसकी स्पिरिचुअल पावर चारों तरफ फैली हुई है। जॉन जानता था कि जिया जंगुई काफी पावरफुल है और उसे उम्मीद नहीं थी कि वो वास्तव में इस फॉर्मेशन को समझने की कोशिश कर रहा है। साथ ही जॉन को पता था कि स्पिरिचुअल पावर जब होली रियलम पर पहुंच जाती है तो कल्टीवेशन कितना कठिन होता है, इसीलिए लोग फाइटिंग कोई और स्पिरिचुअल पावर दोनों का कल्टीवेशन नहीं कर पाते, क्योंकि बैटल में जो स्पिरिचुअल पावर है वो अभी भी बैटल कोई के कंपैरिजन में थोड़ी सी वीक मानी जाती है। लेकिन बेशक ये भी कहा जाता है कि अगर आपके पास स्ट्रॉन्ग फाइटिंग कोई है लेकिन आपकी स्पिरिचुअल पावर वीक है तो स्ट्रॉन्ग स्पिरिचुअल पावर वाला बंदा आपकी सोल को एक ही झटके में डिस्ट्रॉय कर सकता है। इसीलिए ऑब्वियसली इसकी पावर भी सभी के सामने साफ साफ थी। लेकिन डुई कोई या इमॉर्टल कोई का कल्टीवेशन आसानी से किया जा सकता है, लेकिन स्पिरिचुअल पावर का कल्टीवेशन लॉन्ग टर्म कल्टीवेशन होता है। दूसरी तरफ इसी टाइम पे ई और सुई जूयर भी एक के बाद एक ब्रेक थ्रू कर लेती हैं। ई की पावर फोर स्टार के डाओ मोटल के पीक लेवल पर पहुंच गई होती है। साथ ही सुई जुयर जो कि स्ट्रॉन्ग थी उसकी पावर इंटरमीडिएट फाइव स्टार पर पहुंच गई होती है। दूसरी तरफ जिया जंगुई की जो सिचुएशन थी वो खराब होती जा रही होती है, उसकी स्पिरिचुअल पावर वीक होती जा रही होती है, जो देखकर जॉन अपने दिल में थोड़ा सा बुरा कहता है और तुरंत ही उस फॉर्मेशन के अंदर एंटर होते हुए क्रॉस लेग करके बैठ जाता है। अपनी आंख बंद करते ही जॉन को अचानक ही उसकी आत्मा फटने और सिर पर दर्द का एहसास होता है। यहाँ तक कि उसकी होली रियलम की स्पिरिचुअल पावर को भी ऐसा फील होता है जैसे पावरफुल स्पिरिचुअल पावर द्वारा उसे फाड़ा जा रहा हो और एक पल के लिए उसे ऐसा लगता है जैसे पूरी दुनिया घूम रही हो। जॉन को ऐसा फील हो रहा होता है उसकी सोल किसी अदर प्लेस की तरफ खींची जा रही है। साथ ही जॉन वहाँ पे जिया जंगहुई को देखता है जो कि स्केलेटन बॉडी के साथ स्पीडलेस खड़ा हुआ होता है और आगे की तरफ देख रहा होता है। तो जॉन तुरंत कहता है क्या हो रहा है। जॉन को अपने कान में किसी अजीब तरीके की आवाज सुनाई दी थी। जॉन अपनी आंखों के ठीक सामने काफी सारे घोस्ट देखता है। साथ ही इस अंधेरे में आप उन घोस्टों को देख सकते थे, किसी का हाथ टूटा है, किसी का पैर टूटा है, किसी का खोपड़ा टूटा है। उनकी हालत काफी काइंड लग रही होती है, जो देखकर जॉन अपने दांत पीस लेता है और जिया जंगुई को जोर से खींचता है और उसी टाइम पे जिया जंगुई अचानक ही जागता है। लेकिन अब तक जो यान के चारों तरफ ब्लैक एनर्जी कंडेंस हो चुकी होती है, जो देखकर जिया जंगुई तुरंत ही कहता है यह कर्ज की पावर है। और ये देखते हुए कि जॉन उसे बचाने के लिए एल्यूजन में पड़ गया है, जिया जंगुई तुरंत उसकी देखभाल करने के लिए एल्यूजन के अंदर एंटर होता है। लेकिन जैसे ही वो जाने की कोशिश करता है वो फील करता है एल्यूजन बंद हो चुका है और अंदर जाने का कोई रास्ता नहीं। साथ ही जिया जंगुई की स्पिरिचुअल पावर बहुत ज्यादा वीक थी। साथ ही उसकी स्पिरिचुअल पावर ने इतने पीसेस मूवमेंट पे ब्रेक थ्रू भी हासिल कर लिया था, जो कि होली रियलम के पीक यानी कि हाफ डोमेन लेवल तक पहुंच गई होती है, हाफ स्टेप डोमेन लेवल पर। लेकिन जिया जंगुई तुरंत ही कहता है क्या फायदा, अगर जो यान उसे बाहर निकालने के लिए नहीं गया होता तो उसकी जो सोल थी वो कर से इफेक्टिव होकर एक घोस्ट में बदल गई होती। जिया जंगुई तुरंत ही कहता है डैम it. जिया जंगुई जो यान के फिजिकल बॉडी के चेहरे को बदसूरत होते हुए देख सकता था, साथ ही वो इस एल्यूजन की पावर को भी जानता था। इस फॉर्मेशन के पास स्पिरिचुअल पावर को कम करने का इफेक्ट है और ये पूरा ही पूरा फॉर्मेशन तियानजी पवेलियन के अंडर होना चाहिए, जिसमें अनगिनत स्पिरिचुअल सोल्स हैं। साथ ही यहाँ पे हर कोई फील कर लेता है कि कुछ तो गलत हुआ है, इसलिए सभी लोग वहाँ पे इकट्ठा हो जाते हैं और सबसे स्ट्रॉन्ग स्पिरिचुअल पावर वाले दो लोगों यानी जोयान और जिया जेंगहुई को देख रहे होते हैं। साथ ही सीन को देखते हुए उनके पास केवल प्रे करने के अलावा कोई भी ऑप्शन नहीं था। जिया जेंगहुई इस फॉर्मेशन के ऊपर बार बार अटैक करता है, लेकिन एल्यूजन के अंदर नहीं जा पाता। जिया जेंगहुई इस फॉर्मेशन को डिस्ट्रॉय करना चाहता था, लेकिन वो फील करता है कि इसमें पॉसिबिलिटी बहुत ही कम थी। साथ ही जॉन की स्पिरिचुअल पावर या की सोल उस एल्यूजन के अंदर फंस चुकी होगी और अगर वो एल्यूजन में फंस गया तो वो मर जाएगा। इसलिए जिया जेंगहुई बिल्कुल भी जोखिम नहीं उठा सकता था जो यान को लेकर तो। साथ ही जिया जेंगहुई इस टाइम पे अपने आप को ही थप्पड़ मारना चाहता था, क्योंकि अगर ये उसकी क्यूरियोसिटी के लिए नहीं होता तो जॉन कभी भी एल्यूजन के अंदर नहीं जाता उसे बचाने के लिए। हालांकि इससे उसकी स्पिरिचुअल पावर में तो सुधार हुआ, लेकिन जो यान खतरे में पड़ गया। हालांकि जब हर कोई बेहद टेंशन में होता है, अचानक यहाँ की गोल्डन मिस्ट झटपटाने लगती है, जैसे कि कोई चीज उसे सोख रही हो। जिसके बाद जल्दी ये लोग इस गोल्डन मिस्ट को जो यान की तरफ बढ़ते हुए देखते हैं, जिससे फोर स्टार के पीक लेवल पर जो यान की पावर एक बार फिर से बढ़ने लगती है और डेंटियन पे फाइव स्टार ग्लो होने लगता है, जिससे पूरे ही तियानजी पवेलियन के अंदर लाइटिंग स्ट्राइक आने लगती है। लेकिन जॉन की आंखें अभी भी बंद थी, उनमें खुलने का कोई भी संकेत नहीं था। साथ ही सभी को पता था कि अगर ये फाइव स्टार ट्रेबुलेशन जो यान की बॉडी पर बमबारी करेगा तो ऑब्वियसली जॉन हैवीली इंजर्ड हो जाएगा, भले उसकी डेथ ना हो। जो देखकर लॉन्गी भी टेंशन में आ जाता है और वो जियान को फाइव स्टार टेबुलेशन में मदद करने और रोकने के लिए तैयार होते हुए आगे की तरफ भागने लगता है। हालांकि लॉन्गी की पावर थ्री स्टार मॉर्टल के इंटरमीडिएट लेवल पर ब्रेक थ्रू हो चुकी थी, लेकिन अब वो nine mysterious golden thunder dragon नहीं था। हालांकि फिजिकल स्ट्रेंथ स्ट्रांग थी, लेकिन इतनी भी नहीं कि वो फाइव स्टार पर टेबुलेशन में काबू पा सके। लेकिन इसी टाइम पे अचानक ही जॉन के पीछे एक फिगर दिखाई देती है जो काफी इल्यूजनरी होती है और आप इस फिगर को देख सकते थे जिसने ब्लैक कलर के कपड़े पहने होते हैं और उसके पीठ पर, और ये जियो यान की शैडो की तरह ही दिख रहा होता है। साथ ही जैसे ही इल्यूजनरी बॉडी अपने सिर को ऊपर उठा के देखती है और अपनी आंखें खोलती है, उसकी आंखें गोल्डन ग्लो कर रही होती हैं और सभी को फील होता है एक बिल्कुल पावरफुल प्रेशर, जिस प्रेशर के सामने कोई भी सांस नहीं ले पा रहा था। अब पता चलेगा पापा है ये पापा, दुनिया का पापा। साथ ही ये जो इल्यूजनरी फिगर होती है वो इतने गुस्से में होती है कि इसकी पूरी बॉडी कांप रही होती है और उसके गुस्से के औरे के कारण सभी लोग घुटने टेक कर बैठ गए होते हैं। जिसके बाद अचानक ये इल्यूजनरी बॉडी गायब हो जाती है। इल्यूजनरी बॉडी के गायब होते ही प्रेशर गायब हो जाता है, जो देखकर सभी लोग थोड़ा सा शांत होते हैं और इमॉर्टल ट्रेबुलेशन के लिए हैरान होते हैं। लेकिन तभी वो देखते हैं इमॉर्टल ट्रेबुलेशन भी गायब हो गया, जो देखकर सभी के मुंह से केवल एक ही आवाज निकलती है, वो अभी अभी क्या था? वो वो, वो जियो यान के जैसे कैसे दिख सकता है? वो जियान के जैसे दिखता था, लेकिन वो जियो यान नहीं था। उसके पास कितना खतरनाक ऑरा था। क्या ये स्पिरिचुअल पावर थी? रैन चांग भी यहाँ हैरान होता है, वो इस बंदे के सामने अपने सिर उठाने तक की हिम्मत नहीं कर पा रहा था। उसे पता था ये power obviously four star fighting level के या फाइव स्टार के इमॉर्टल लेवल के बंदे की पावर नहीं थी। तभी रैन चांग की बात को सुनने के बाद जिया जंगुई भी तुक्का मारते हुए कहता नहीं, वो घोस्ट सोल की तरह था, बिल्कुल एक एक शैडो जो मिस्टर जियो यान की तरह थी, लेकिन उसकी सोर्स एनर्जी या स्पिरिचुअल पावर में कोई भी फ्लक्चुएशन नहीं था। ये वास्तव में थोड़ा अजीब है। उस इल्यूजनरी बॉडी के गायब होने के बाद जो यान की बॉडी से एक पावरफुल ऑरा जनरेट होता है और फाइव स्टार की पावरफुल एनर्जी चारों तरफ निकलने लगती है। साथ ही फाइव स्टार की जो पावर थी वो पहले के कंपैरिजन में काफी ज्यादा पावरफुल होती है और एनर्जी भी काफी ज्यादा प्योर। हालांकि जॉन की जो स्पिरिचुअल पावर थी वो अभी भी एल्यूजन में फंसी हुई थी और भले ऐसी सिचुएशन में जॉन फाइव स्टार पर ब्रेक थ्रू कर चुका था, जज जेंगुई को अभी भी पता था कि जॉन एल्यूजन से नहीं बच पाएगा और जितना ज्यादा लॉन्ग टाइम यहाँ गुजरेगा जॉन के लिए उतना ही खतरनाक होगा। साथ ही इस टाइम पे जॉन के गर्दन और गालों पर काले धागे फैलते हुए देखे जा सकते थे, जो कि ऑब्वियसली एंगर और कर्स की पावर थी। और ये पावरफुल एंगर और कर्स जॉन की स्वेलो सोल को धीरे धीरे स्वेलो कर रहा था और अगर ऐसा ही चलता रहा तो सभी को पता था कि जॉन धीरे धीरे खत्म हो जाएगा और भले ही बॉडी बची रहे सोल खत्म हो जाएगी तो वो डेड पर्सन से ज्यादा कुछ नहीं है। जज भी बार बार कोशिश करता है कि वो जॉन को बाहर निकालने की कोशिश करे, लेकिन वो कुछ भी नहीं कर पाता। अगर वो एल्यूजन के अंदर होता तो ऑब्वियसली वो एल्यूजन को सॉल्व करने के एक्सपीरियंस का इस्तेमाल करते हुए उसे ब्रेक कर सकता था, लेकिन जॉन एल्यूजन के बारे में कुछ नहीं जानता, इसलिए उसे पूरा यकीन था कि जॉन बेहद खतरनाक सिचुएशन में होगा। दूसरी तरफ एल्यूजन के अंदर जॉन की सोल चारों तरफ देखती है तो केवल घोस्ट सोल ही उसे दिखाई दे रही होती है। यहाँ का जो सीन था वो काफी क्रूअल और डरावना लग रहा होता है। साथ ही यहाँ काफी अजीब सी दहाड़ और आवाज जॉन सुन सकता था, ऐसी आवाजें जो उसके सिर को फाड़ रही होती हैं। इन सोल्स को जॉन यहाँ वहाँ भागते हुए देखता है और वो यहाँ से पीछे हटने की कोशिश करता है, लेकिन फील करता है कि उसकी बॉडी मूवमेंट ही नहीं कर पा रही। साथ ही जॉन देखता है कि उसकी बॉडी के ऊपर घोस्ट सोल्स घूम रही थी। साथ ही उन्होंने उसे काटना शुरू कर दिया था, जिससे जॉन को तेज दर्द हो रहा होता है, लेकिन इस दर्द से निकलने वाली चीखें इस घोस्ट सोल को रोक नहीं पा रही होती, बल्कि इन्हें और भी ज्यादा अग्रेसिव कर रही होती है। ये घोस्ट सोल जॉन को पूरी तरीके से घेरे हुए होती है अनगिनत, और बुरी तरीके से उसे खा रही होती है। जॉन जानता था कि अगर ये कंटिन्यू रहा तो वो मर जाएगा। जॉन तुरंत ही कहता है, ओल्ड जान अभी तक आपने कुछ किया क्यों नहीं? लेकिन वो ओल्ड जान की आवाज भी नहीं सुन सकता था। जॉन जानता था कि सामने की जो सिचुएशन है वो खतरनाक होती जा रही है। अगर वो यहाँ की सोलो के साथ इफेक्टिव होता है तो काफी खतरनाक होगा। और इस टाइम पे वो सभी बॉडी पार्ट जहाँ ये सोल जॉन को खा रही होती है, बॉडी में काले धब्बे पड़ते जा रहे होते हैं और बॉडी का ब्लैक पड़ना सबसे ज्यादा यही रिजल्ट था कि जॉन की हालत खराब है। जो देखकर सभी लोग तुरंत कहते हैं, जिया जंग जल्दी से एक सिचुएशन और सॉल्यूशन के बारे में सोचो, यंग मास्टर की हालत बद से बदतर होती जा रही होती है। तभी जिया जंग इस इल्यूजन की तरफ देखते हुए कहते हैं, चिंता मत करो, मेरे पास एक ना एक रास्ता तो होना ही चाहिए, लेकिन ये कर्ज की पावर है, थोड़े टाइम के अंदर इसे छुटकारे पाने का कोई रास्ता नहीं। जिया जंगुई भी यहाँ पे बेहद घबराया हुआ होता है और अपनी पावरफुल स्पिरिचुअल पावर को वो शो करता है, जिससे लगभग हर किसी को चक्कर सा फील होने लगता है। दूसरी तरफ जिया जंगुई को पता था कि अगर वो मर जाता तो ठीक है, लेकिन अगर जो है यान को कुछ हुआ तो वो कभी भी इस गिल्टी से नहीं निकल पाएगा। इसलिए जिया जंगुई तुरंत कहता मास्टर जियो नहीं, आपको कुछ नहीं हो सकता। वो अपने दिल में प्रे कर रहा होता है। दूसरी तरफ इल्यूजन के अंदर जॉन की सोल अब वहां पे नहीं होती, बल्कि वहां पे ये सोल्स पहाड़ी के ढेर की तरह एक के एक ऊपर एक चढ़ी हुई होती है। दोस्तों अब जो यान का केवल उन सोल्स के बीच में एक हाथ दिखाई दे रहा होता है और उसकी आंखें सुई तक सिकुड़ गई होती हैं। जॉन तुरंत कहता है, क्या मैं इस इल्यूजन के अंदर मरने जा रहा हूँ? क्या वास्तव में मैं ऐसे मरने वाला हूँ? उसने कभी नहीं सोचा था कि वास्तव में वो ऐसे मरेगा। ये मौत तो बिल्कुल इनजस्टिस थी और बिल्कुल भी फेयर नहीं थी।
साथ ही इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि जॉन ने कितनी मेहनत की, वो इन सोल से फ्री नहीं हो पा रहा था। जॉन का दम घुटने लगा था। साथ ही सोल में होने वाला दर्द भी काफी तेज था जिसे जॉन बर्दाश्त नहीं कर पा रहा था। हालांकि जॉन के पास कितने भी एफर्ट क्यों ना हो, वो सोल जॉन को छोड़ने को तैयार नहीं थी और एक एक करके जॉन की बॉडी को कतर रही होती है। ऐसा लग रहा होता कि बस अब जॉन खत्म होने वाला है, लेकिन तभी अचानक ही उस सोल्स की पहाड़ी में एक गोल्डन लाइट ग्लो होती है और देखते ही देखते एक धमाके के साथ ये सभी सोल जलकर राख में बदल जाती है। और उसी टाइम पे सेंटर, सेंटर पे एक फिगर दिखाई देती है जिसने काले कपड़े पहने हुए होते हैं और पीठ पर एक रूलर टंगा हुआ होता है। ये वही फिगर होती है जो पीछे जॉन की फिजिकल बॉडी के सामने अपीयर होकर उसके ट्रिबुलेशन को खत्म करके आई थी। साथ ही जो यान की सोल को देख रही होती है जिसकी बॉडी इन सोल द्वारा खाए जाने के कारण काले कलर से ढकी हुई होती है। दूसरी तरफ जॉन अपने सामने की इस फिगर की तरफ देखता है जिसकी पीठ उसकी तरफ होती है, तो जॉन तुरंत ही उसकी तरफ देखते हुए कहता है कौन, और पीठ पे रूलर को देखते हुए और उस पीठ को देखते हुए जॉन को काफी फैमिलियर सा फील हुआ होता है, जैसे वो इसे जानता हो। अब ये बंदा बोलेगा, पापा, इस दुनिया का पापा हूं मैं। तभी ये फिगर अपना सिर घुमाती है और जैसे ही जॉन उसका चेहरा देखने ही वाला होता है, जॉन के कानों में अचानक ही आवाज आती है, यंग मास्टर जियो, जियो उठो, जियो यान। हालांकि जॉन अपनी आंखें चौड़ी करके इस फिगर का चेहरा देखना ही चाहता था, लेकिन एक स्ट्रॉन्ग सक्शन फोर्स जॉन के दिमाग को बिल्कुल खाली कर देता है। उसकी आंखें अंधेरे में बदल गई होती है और कानों में सिर्फ यही आवाज सुनाई दे रही होती है, मास्टर जियो उठो। और इस झटके के साथ जॉन अपनी आंखें खोलता है तो सिर में दर्द धीरे धीरे कम हो जाता है और सामने फियरलेस टीम उसे घेर कर खड़ी हुई होती है। और जिया जंगहुई जॉन के कान में चिल्ला रहा था और जॉन को जागते हुए देखकर जिया जंगहुई को रिलैक्स फील होता है कि उसकी आत्मा जो उसकी बॉडी छोड़ रही थी अचानक उसकी बॉडी में आ गई हो। वो तुरंत ही कहता है, बहुत बढ़िया मास्टर जी आप ठीक है, वह वो वो आप जिंदा है। बंदा पूरी तरीके से रिलैक्स फील करते हुए जमीन में गिर गया होता है। दूसरी तरफ जॉन उदास होता है, वो सीन को याद कर रहा होता है जिसका चेहरा वो अभी तक नहीं देख पाया। जॉन को लग रहा होता है कि वो उस फिगर को जानता है और उसने उसे कहीं ना कहीं तो देखा है, उसके साथ उसका कोई तो कांटेक्ट है, बहुत ज्यादा ही क्लोज लेकिन थोड़ा अजीब। जॉन तुरंत ही कहता है, अभी क्या हुआ? जॉन को पता था कि अगर वो उस एल्यूजन में था और अगर वो उस मिस्टीरियस फिगर के अचानक आने के कारण नहीं होता तो जॉन कभी भी एल्यूजन से बाहर नहीं आ पाता, क्योंकि इस तियानजी पवेलियन की जो कर्स पावर थी वो कुछ ऐसी नहीं थी जिसे जॉन की सोल सर्वाइव कर सकती थी। तभी रैनचांग कहता है, जूनियर ब्रदर क्या आपने फाइव स्टार डाउ मोर्टल को ब्रेक थ्रू कर लिया? तभी जॉन दंग रह जाता है और कहता है क्या? तभी उसे अपनी पावर का एहसास होता है कि उसकी बॉडी फाइव स्टार पर ब्रेक थ्रू कर चुकी है। वो अपनी बॉडी की एक रिच एनर्जी को फील करके काफी हैरान होता है, जो यान को भी नहीं पता था कि ये कब हुआ। जॉन तुरंत कहता है, फाइव, फाइव स्टार डाउ मॉर्टल कैसे? जॉन तुरंत कहता है, मेरे ट्रेवलेशन के बारे में क्या हुआ? जॉन को कुछ भी याद नहीं था, क्योंकि अगर वो एल्यूजन के अंदर था तो ऑब्वियसली ट्रेबुलेशन के कारण से हैवीली इंजर्ड होना चाहिए, और अगर लॉन्गी ने उसे बचाया भी था तो लॉन्गी या उसे रेंचांग को ही इंजर्ड होना चाहिए, लेकिन किसी को भी कुछ नहीं हुआ। जो देखकर वो लोग तुरंत कहते, जूनियर ब्रदर आपका फाइव स्टार ट्रेबुलेशन काफी अजीब था, जैसे ही लाइटनिंग स्ट्राइक आपके ऊपर होने ही वाली थी, बिल्कुल आपके जैसी एक फिगर आपके पास अपीयर हुई और इसके बाद वो गायब हो गई और ट्रेबुलेशन भी गायब हो गया। जॉन तुरंत कहता है, एक घोस्ट सोल, लेकिन वो कौन था? जॉन तुरंत ही एल्यूजन के अंदर के उस फिगर के बारे में याद करता है कि कहीं ये वही तो नहीं, और तुरंत ही कहता है क्या ऐसा हो सकता है कि उसने ब्लैक कलर के कपड़े पहने हुए थे। तभी रेनचांग तुरंत ही कहता है हाँ, उसने ब्लैक कलर के कपड़े पहने हुए थे, उसकी आंखें गोल्डन कलर की साइन हो रही थी, उसने पीठ पर एक बड़े से रूलर को टांग रखा था और वो बिल्कुल आपकी तरह दिखता था, बिल्कुल जूनियर ब्रदर की तरह। लेकिन एक और भी अजीब बात थी, उसका प्रेशर इतना स्ट्रांग था कि हम में से कोई भी उसके सामने खट, खट, खड़े तक नहीं हो पा रहे थे, लेकिन अचानक ही वो गायब हो गया। उसने जो भी देखा था वो सब उसने जुआन को बता दिया था और उसकी बात को सुनने के बाद जुआन पूरी तरीके से हैरान हो गया होता है और सभी लोग से हिला रहे होते कि बिल्कुल ऐसे ही हुआ था जैसे इसने बोला। तभी जुआन कहता है क्या ऐसा हो सकता है कि वो पर्सन टावर के पीक लेवल का फाइटिंग गॉड हो सकता है, क्योंकि जान को गोल्डन टावर के अंदर ओल्ड जान की बिल्कुल भी आवाज फील नहीं हो रही होती। कैसे आएगी भाई, अब ओल्ड जान थोड़ी तुझे बताएंगे कि तुम ही वो हो और वो ही तुम हो, तुम दोनों एक ही हो, दो अलग अलग लाइफ में। ओल्ड जान की खुद की फटती थी। जान को पता था कि अगर कोई इमॉर्टल टेबुलेशन, वो भी फाइव स्टार के टेबुलेशन को एक झटके में एक शैडो के साथ डिस्ट्रॉय कर सकता है तो वो केवल फाइटिंग गॉड लेवल का ही बंदा हो सकता है। और अगर जो फिगर अंदर दिखाई दी थी और बाहर टेबुलेशन को गायब की थी तो एक ही मात्र तो फाइटिंग गॉड था जो इस टावर के पीक पर था। तभी सभी लोग कहते ठीक है, मुझे भी ऐसा ही लगता है कि शायद वही होगा, मैंने भी उसकी पावर को फील किया जो कम से कम फाइटिंग गॉड के पास तो थी ही। तभी जॉन भी इसके बारे में सोचना बंद कर देता है और एल्यूजन के बाहर आने के बाद वो धीरे धीरे खुद को थोड़ा सा शांत करता है। साथ ही इन सोल्स द्वारा खाई जाने वाली उसकी सोल के कारण जॉन की जो स्पिरिचुअल पावर थी एक झटके में ही थोड़ी सी बढ़ गई होती है। हालांकि जिया जेंगहुई की तरह हाफ डोमेन लेवल तक नहीं पहुंची थी, लेकिन होली रियलम की स्पिरिचुअल पावर के कंपेरिजन में जॉन की स्पिरिचुअल पावर काफी स्ट्रांग हो गई थी। साथ ही एल्यूजनरी वर्ल्ड के अंदर या एल्यूजन के अंदर की इस खतरनाक सिचुएशन को देखते हुए जॉन का जो सिक्स डिजायर पूल था वो एक परसेंट और इंक्रीज हो गया होता है, क्योंकि जब जॉन काफी ज्यादा अग्रेसिव, नाराज, सैड या खुश होता है तो वो डिजायर्स की पावर को कंडेंस कर पाता है। साथ ही जब सिक्स डिजायर पूल कंप्लीट हो जाता है तो ऑब्वियसली जॉन सबसे स्ट्रॉन्ग पावर को अनलीश कर सकता था। थर्टी टू फ्लोर पर सभी की पावर में काफी अच्छा सुधार हुआ था और जॉन भी फाइव स्टार पर ब्रेक थ्रू कर चुका था, इसलिए फेयरलेस टीम की पावर को बढ़ा हुआ माना जा सकता था। जिसके बाद ये सभी लोग आगे की तरफ बढ़ने लगते हैं। साथ ही इन्हें पता था कि अभी भी ये कुछ पावरफुल टीमों के कंपैरिजन में उतने स्ट्रॉन्ग नहीं है, जैसे कि फाइटिंग गॉड अलायंस के जियांगा जो इनहेरिटेंस प्लेसमेंट होने से पहले ही सिक्स स्टार पर था। अब किसी को भी नहीं पता कि उसकी पावर कितनी स्ट्रांग होगी। दूसरी तरफ जॉन को पता है कि सभी सेंट्रल प्लेस के अंदर एंटर हुए होंगे, लेकिन अगर उनके पास अपनी पावर को सुधारने का कोई भी मौका है तो जॉन उस मौके को जाने नहीं देना चाहता था, क्योंकि जब तक वो फाइव स्टार डाउजियान पर पहुंच गया अब वो सेंट्रल और अपर रियल्म के टैलेंटेड लोगों के साथ तो कॉम्पीट कर ही सकता था। जिसके बाद जॉन आगे जाने का ऑर्डर देते हुए अभी भी उस एल्यूजनरी बॉडी के बारे में सोच रहा होता कि वो कौन था। वो एल्यूजनरी बॉडी जिसे सबने देखा, जिसने उसकी मदद की, लेकिन वो नहीं देख पाया। क्या वो सच में टावर के पीक लेवल का फाइटिंग गॉड था? उसे देखने के लिए और इस शक को मिटाने के लिए जॉन जुरन थी तियानजी पवेलियन के लास्ट फ्लोर के अंदर एंटर होने लगता है। साथ ही इस पवेलियन भी जॉन देखता है तो जाने के लिए केवल एक ही सीढ़ी होती है जो कि ऊपर की तरफ जा रही होती है। इसलिए जॉन के गाइडेंस में फेयरलेस टीम धीरे धीरे थर्टी थ्री फ्लोर के ऊपर चला गया होता है। साथ ही सभी लोग थोड़ा थोड़ा घबराए हुए होते हैं। तियानजी पवेलियन के अंदर कुल थर्टी थ्री मंजिलें थी जिनमें से सभी को फ्लोर को पास करने के लिए एक एक टेस्ट देना पड़ा था। फेलेस्टीज ने सभी 32 टेस्ट पास कर लिए थे और अब बेशक ये लास्ट टेस्ट था। बेशक 31 फ्लोर को उन्होंने बाईपास कर लिया था उस बीच के साथ समझौता करके, वरना उस बीच के अंदर जो पावर थी उसके सामने सिक्स स्टार डाउन मोटर लेवल का बंदा भी मौत के घाट उतारा जा सकता था। बत्तीसवीं मंजिल में सभी को काफी अच्छा लक मिला था, लेकिन ऑब्वियसली जितनी भी टीमें थर्टी थ्री फ्लोर पर गई होंगी उनमें से कोई भी जिंदा नहीं बची होंगी क्योंकि फाइटिंग गॉड ने सभी को मार दिया होगा। हालांकि सीजी और जो जान के पास दो होली माउंटेन थे, ब्लैक और व्हाइट, इसलिए जहाँ पे कोई भी इंटर करने की हिम्मत नहीं करता वो इन ट्रम्प कार्ड पे भरोसा करके ऊपर जा सकते थे। साथ ही फिर टीम लास्ट फ्लोर पर चलते हुए उनकी स्पीड काफी धीमी होती है। वो फील कर सकते थे कि यहाँ का माहौल थोड़ा सा स्ट्रेसफुल है। लास्ट फ्लोर ऑब्वियसली इसका सबसे अपर फ्लोर था जो कि बाकी के फ्लोर्स की तरह नहीं होता। ये काफी एक फ्री स्पेस की तरह था। चारों तरफ सामने देखने पर बिल्कुल झील की तरह नीला पानी होता है जो मिरर की तरह शांत होता है। साथ ही पानी पे चलते हुए वो लोग सामने देख सकते थे एक पवेलियन, साथ ही दूर से एक सुंदर गाने को भी ये सुन सकते थे और एक फिगर वहां पर बैठी हुई थी जिसकी उंगलियां थिरक रही होती है और दिल को छू लेने वाले गाने को बजा रही होती है। जब जियो यान ये देखता है तो वो हैरान रह जाता है क्योंकि जान को पक्का यकीन था कि उसे ऐसे सीन को देखने की उम्मीद तो नहीं थी। उसने काफी सारे अंदाजे लगाए थे कि ऐसा सीन हो सकता है, वैसा हो सकता है, लेकिन ऐसा हो सकता है उसने कभी नहीं सोचा था। हालांकि जॉन तुरंत ही उस तरफ हाथ बढ़ाते हुए रिस्पेक्टेडली वहां प्रणाम करते हुए कुछ बोलने ही वाला था कि तभी एक पावरफुल प्रेशर वहां पे आता है जिससे जॉन लड़खड़ाकर घुटनों के बल बैठ जाता है। साथ ही इस औरे के सामने सभी लोगों के हाल और भी बुरे थे। उनकी बॉडी से तो ब्लड भी निकलने लगा होता है और चेहरे पर काफी दर्दनाक इंप्रेशन होते हैं। दूसरी तरफ जो यान का चेहरा भी काला पड़ गया होता है। हालांकि जॉन घुटनों के बल नहीं बैठा था लेकिन उसके पैर कांप रहे होते हैं और ऐसा लग रहा था जैसे जॉन ज्यादा देर तक नहीं टिक पाएगा। इस टाइम पे सुई जुयर का चेहरा भी पीला पड़ गया होता है और उसके हाथ में अचानक ही व्हाइट गॉड माउंटेन अपीयर हो जाता है और जो जान के हाथ में ब्लैक गॉड माउंटेन। साथ ही सुई जुयर अपनी मर्जी से इस माउंटेन को कंट्रोल नहीं कर सकती थी, लेकिन जो जान एक थॉट के साथ ही उसे सौ फीट के माउंटेन में बदल देता है। दूसरे तरफ इस माउंटेन्स को देखकर वो फिगर अचानक ही अपने हाथ को हिला रही होती है और उसकी उंगलियां कांप जाती हैं जिससे सितार के वो तार टूट गए होते हैं और एक पावरफुल सोक वेव जनरेट होती है जिससे सभी के कपड़े उड़ गए होते हैं और वो तुरंत ही पर्सन उन माउंटेन्स को देखते हुए उसकी आंखें सिकुड़ जाती हैं और काफी देर बाद उसके चेहरे पे एक जंगली स्माइल दिखाई देती है जो थोड़ा क्रूअल दिखाई दे रही होती है और वो तुरंत ही कहता है, हाँ, आखिर आखिरकार मैंने आपका ही तो इंतजार किया है। और हंसते हुए अचानक ही इस पवेलियन का जो प्रेशर होता है वो गायब हो जाता है। तभी सभी लोग इस प्रेशर के आगे थोड़ा सा रिलैक्स फील करते हैं। तभी सुइजियर भी रिलैक्स फील करते हुए कहती है, ऐसा लगता है कि जो हम सेवेंटी परसेंट कन्फर्म थे, लगता है दाव सही रहा। अजी मेरे को कुछ गड़बड़ लग रही है। अरे वो अपने हाथों से अपनी छाती को थपथपाने लगती है, जो देखकर जॉन भी थोड़ा सा रिलैक्स फील करता है। दूसरी तरफ जॉन जब आगे की तरफ देखता है तो उसकी आंखें सिकुड़ गई होती, क्योंकि इस फिगर ने भले ही प्रेशर को कंट्रोल कर लिया था, लेकिन जॉन को फील हुआ था कि कुछ तो गलत है। इस फिगर ने उसे एक अलग ही एहसास दिया था जो बिल्कुल भी फ्रेंडली नहीं था।
बल्कि गुस्से से भरा हुआ था। जो देखकर जॉन तुरंत कहता मुझे लगता है कुछ तो गड़बड़ है, सावधान रहो। तभी पवेलियन के अंदर की एक फिगर अपने सितार को नीचे रखती है और एक कदम आगे बढ़ाती है और तुरंत ही फियरलेस टीम के सामने पहुंच जाती है, जो देखकर सभी की आंखें सिकुड़ गई होती हैं। इसका जो चेहरा और इंप्रेशन होता है वो काफी सुंदर होता है, लेकिन इस पे एक बुरे औरे को आप फील कर सकते थे जो सभी को अनकंफर्टेबल फील करा रही होती है। साथ ही ये दोनों आंखों से ब्लैक गॉड माउंटेन और व्हाइट गॉड माउंटेन को देखते हुए हंस रहा होता है। वो तुरंत ही कहता है आखिरकार आखिरकार मैंने आपका इंतजार कर लिया। आदमी रिलैक्स फील करते हुए काफी हंस रहा होता है। तभी सुइजुअर उसे ग्रीट करते हुए कहती है सीनियर, जो आवाज सुनकर वो हैरान रह जाता है और अपना सिर उठाकर सुइजुअर की तरफ देखता है। साथ ही सुइजुअर की तरफ देखते हुए उसकी आंखों में बिल्कुल भी काइंडनेस नहीं होती, बल्कि बिल्कुल एक क्रेजी थिंक होती है। वो तुरंत ही कहता है यार क्या ये दोनों माउंटेन तुम्हारे हैं? और ऐसा कहते हुए उसकी आंखों में पागलपन कम हो गया होता है। तभी सुइजुअर उस आदमी की तरफ देखते हुए उसने फील किया था कि इस माउंटेन को देखकर इसके औरे और बिहेवियर में काफी अजीब बदलाव आए हैं। वो तुरंत ही कहती है ठीक है, मेरा नाम सुइजुअर है और मेरे father black mountain divine lord हैं। और वो तुरंत ही अपने फादर के नाम को यहाँ अनाउंस करती हैं और उसकी आंखें चमकने लगती है, जो देखकर वो अंदर तुरंत ही कहता है सचमुच क्या तुम ब्लैक गॉड माउंटेन लॉर्ड की बेटी हो? ब्लैक माउंटेन गॉड मेरा सबसे अच्छा दोस्त था। ऐसा कहने के बाद उसके चेहरे पर एक सॉफ्ट स्माइल आ जाती है। वो तुरंत ही कहता है ब्लैक गॉड लॉर्ड माउंटेन कैसा है? जो देखकर सुइजुअर तुरंत ही कहती है एक लंबी कहानी, मेरे फादर को एक गद्दार ने फंसाया था और उनकी डेथ हो गई। मैं अपने फादर द्वारा छोड़े गए सुसाइड नोट को ढूंढने के लिए आई हूँ। मैं हैरान हूँ कि क्या सीनियर मुझे इसके बारे में बता सकते हैं। साला वही तो गद्दार इंसान है जिससे तुम पूछ रही हो। सुइजुअर की बात को सुनने के बाद उस चेहरे के आदमी इंप्रेशन अचानक ही उदास हो गया होता है, वो अफसोस झलकता है। वो तुरंत ही कहता है क्या लॉर्ड गॉड उसकी डेथ हो गई, कितने अफसोस की बात है। वो तुरंत ही कहता है क्या तुम्हारे फादर ने तुम्हें यहाँ आने के लिए कहा था? और काफी अफसोस के साथ वो सुइजुअर से पूछता है, जो देखकर वो तुरंत ही कहती है नहीं, लेकिन मुझे लगा कि मेरे फादर से रिलेटेड यहाँ कुछ सुराग मुझे मिल सकते हैं। जो देखकर वो बंदा कहता है तो तुम बिल्कुल सही जगह पर आई हो, मेरे पास यहाँ पे काफी सारी चीजें हैं। आपके फादर ने मुझे इस पवेलियन के अंदर सील कर दिया है, मेरे पास उसके बारे में काफी सारी चीजें हैं, आप उनमें से कौन सी बात सुनना चाहेंगी? और अचानक इसके इंप्रेशन क्रूअल हो गए होते हैं और चेहरे पर स्माइल और भी नाराजगी वाली, जो सुनकर तो सुइजुअर की आंखें भी सिकुड़ गई होती हैं और उसका दिल कांप गया होता है। वो समझ गई होती कि अब सिचुएशन खराब हुई, क्योंकि यहाँ पे सील ये बंदा ब्लैक माउंटेन डिवाइन लॉर्ड का दोस्त नहीं बल्कि एनिमी था। तभी जन कहता है what the ये fighting god black god mountain द्वारा ही सील किया गया था। जॉन तुरंत ही अंदाजा लगाता है कि थर्टी टू फ्लोर पर जिस शैडो ने उसे बचाया वो ये तो नहीं हो सकती। और इसी के साथ ये एपिसोड यहीं एंड हो जाता है थ्री फैमिली। नेक्स्ट एपिसोड पे हम देखेंगे कि क्या होने वाला है। ऑब्वियसली जो कुछ भी होगा काफ़ी खतरनाक, शानदार, बेमिसाल होगा। तो लाइक से सब्सक्राइब कर देना। Bye bye three family.